कोलंबिया के उत्तरी ट्रॉपिकल जंगलों में ज़मीन के ऊपर अपने परिवार के साथ रहने वाली शकीरा से आपकी मुलाकात होगी, एक कॉटन-टॉप टैमरिन, जिसे बात करना पसंद है। कहें, होला। हालाँकि आपको पता नहीं चलेगा, ये छोटी सी बंदरिया अत्यंत परिष्कृत भाषा में 38 विशिष्ट आवाज़ें निकाल सकती है, जो चहचहाने और सीटियों के विभिन्न प्रकारों पर आधारित है। उसने अभी-अभी जो जवाब दिया, उसे बी चर्प कहते हैं, जो अक्सर मनुष्य पर निर्देशित होती है। शकीरा की भाषा की पेचीदगी को समझने के लिए आइए कुछ चहचहाट और सीटियाँ सीखें, फिर जानें कि उनको जोड़कर व्याकरण संगत अनुक्रम कैसे बनाते हैं। हमें ग्रीट करने के लिए शकीरा द्वारा प्रयुक्त की जाने वाली चहक आवाजों के एक वर्ग से आती है, जिसे सिंगल फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिलेबल कहते हैं। ये वर्ग छोटी अवधि की कॉलों या चहकन और लंबी अवधि की कॉलों से बनता है, जैसे किकियान और चीखना। शोधकर्ताओं के अनुसार आठ भिन्न प्रकार की चहकें हैं, जो स्टेम अपस्वीप, अवधि, पीक फ्रीक्वेंसी आदि के आधार पर वर्गीकृत की जाती है। ऊपर से हर चहक का अपना अनूठा अर्थ है, जैसे शकीरा के सी चर्प का उपयोग खाने की ओर जाने के लिए किया जाता है, जबकि डी चर्प का प्रयोग केवल भोजन के हाथ में होने पर किया जाता है। एकल सीटियाँ भी प्रत्येक कॉल के साथ एक अलग इरादा दर्शाती हैं और आठ अलग चहक की तरह पाँच अलग सीटियाँ होती हैं। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन के आधार पर सीटियाँ चार श्रेणियों में बटी हैं। किकियान, आरंभिक मॉड्यूलेटेड सीटियाँ, अंतिम मॉड्यूलेटेड सीटियाँ और सपाट सीटियाँ। भाषा के अनोखे इरादे की गुणवत्ता का बढ़िया उदाहरण आरंभिक मॉड्यूलेटेड सीटियों की श्रेणी देती है। ये सीटियाँ शकीरा के परिवार के अन्य सदस्यों से नजदीकी के आधार पर बदलती हैं। अगर शकीरा परिवार से 0.6 मीटर से अधिक दूर है तो वो एक बड़ी आरंभिक मॉड्यूलेटेड सीटी बजाती है। अगर वो परिवार से 0.6 मीटर से कम की दूरी पर है तो वो छोटी आरंभिक मॉड्यूलेटेड सीटी बजाती है। अब कुछ चहकना और सीटियों को सीख लेने के बाद शकीरा आपको इन आवाजों के ज़रिए अपने दिन के बारे में बताएगी। दिन के पहले खाने के लिए पेड़ की ओर जाते समय वो कहती है, जो अक्सर सामान्य बातचीत में उपयोग की जाती है। तभी अचानक उसको एक बाज की परछाई दिखती है। अलार्म के लिए ई चर्प।
इस आवाज़ से परिवार को शिकारी की उपस्थिति के बारे में सचेत करती है और शकीरा सुरक्षा के लिए आंतरिक शाखा की ओर चली जाती है। रास्ता साफ़ दिखने पर शकीरा अपने पिता की तरफ़ बढ़ती है। रुको रुको, वो कौन है? ये उसका छोटा भाई कार्लोस है। कॉटन-टॉप टैमरिन अक्सर कुश्ती करके खेलते हैं। अ वो थोड़ा रूखा खेल रहा है और शकीरा चीख कर अपने माता पिता को उसकी मदद करने के लिए बुलाती है। पिता उनकी ओर बढ़ते हैं और उसका भाई रुक जाता है। शकीरा खुद को हिलाती है और सिर के बालों को अपनी सही जगह पर वापस लाने के लिए स्वयं को खुजलाती है। फिर शकीरा को अपरिचित टैमरिनों का समूह दिखता है। उनकी सामान्य लंबी पुकार सुनकर अपने परिवार की ओर मुड़ती है। क्या आपको समझ में आया? पहले चहक थी, फिर सीटी। इसे कॉम्बिनेशन वोकलाइजेशन कहते हैं। ऐसा वाक्यांश जिसमें चहक और सीटी दोनों होते हैं। ये संदेश देने हेतु दो कॉल एक साथ जुड़े हुए हैं। इन तत्वों का संयोजन परिवार को अन्य समूह की मौजूदगी की चेतावनी देता है। एफ़ चर्प और सामान्य लंबी सीटी से उनकी दूरी का संकेत मिलता है। यानी शकीरा ने अभी एक वाक्य बोला है। उसका सरल प्रदर्शन छोटी सी झलकी है। उसके पास ट्रिल, चैटर, सीटियाँ, कॉम्बिनेशन कॉल्स, ट्विटर आदि हैं। पर दुख की बात है कि हम उसकी कही हर बात नहीं सुन पाते हैं। चहचहाने वाले संगीत में मिश्रित पेड़ों को काटती कुल्हाड़ी की आवाज़ है। कोलंबिया में शकीरा के आवाज़ को टुकड़े टुकड़े करके काटा जा रहा है और अगर हम कुछ नहीं करते हैं तो लुप्त प्राय कॉटन-टॉप टैमरिन हमारे जीवन काल में लुप्त हो जाएगा। अगर एक टैमरिन की दूसरे टैमरिन की ओर से चहक सुस्त गपशप से अधिक लगती है तो सोचें, हमारे पास और क्या पता लगाना बाकी है? सोचें, शकीरा हमसे और क्या क्या कह सकती है। सीखते रहना चाहते हैं? अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।